हेलो क्रिकेटर्स तो कैसे आप सभी दो आज मैं बात करने वाला हूँ पेस बॉलिंग बेसिक ग्रिप के बारे में मैं आपको पांस टिप्स देने वाला हम दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बारा हैं तो चैनल को लाइब कर लें सब्सक्राइब कर लें और उन दोस्तों को सेरे करें जो इस बीगनर है जो भी क्रिकेट स्टार्टी कर रहे हैं पेस बॉलिंग जो इक कर रहे हैं आप उन दोस्तों को सेरे कर सकते हैं तो चलिए बात करते हैं को कौन 5 basic tips हैं आप चीन को देखके आप अच्छे से base bowling कर सकते हैं जो beginner हैं दोस्तों उनको ball पर guard ट्रोल नहीं है या फिर seam पर guard ट्रोल नहीं है तो आप इस ball को इसी साब से गुमा सकते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं दोस्तों या पुरा seam पर चल रहा है आपको इसी साब से करना परेगा आप दे दे करते रहें और आपको कर दो बोल प्याद आगा दोस्तों आप देख सकते हैं मैं दूजरा tip सभात कर लेता हूं दोस्तों आप सीम कोना जाला ऐसे पकड़ें, ना जाला ऐसे पकड़ें, दोनों पाप चटागे पकड़ें, आप देख सकते हैं दोस्तों, जो उगली होता है दोनों सीम भी होना चाहिए दोस्तों, और तीसरा कितने लोग इसको इसी साफ से रखते हैं, कोई सीधा रखते हैं, कोई ऐस इसलाब से आप इसको सिधा दे सकते हैं दोस्तों या ऐसे भी रख सकते हैं और तिस्दा टिप्स का मैं बात करो दोस्तों आप जब बॉल गीफ करना हैं तो आप इस बात कर धियान लगिए आपका इस बीच में एक उंगली का गयाप होना साही दोस्तों अगर इस विफ में कुली का ग्याप नहीं होगा, तो आपका बॉल साइड अक्सर इस नहीं हो पागा, आपको बॉल पे कंट्रोल नहीं रहेगा, तो चलिए अगले टिप्स का बात कर लेते हैं दोस्तों, अगले टिप्स यह है, आपको बॉल पकर नहीं है, लेकिन पूरे बॉल नीकाले में यहुँटे कर बॉल नीकाले में तो और नहीं देख सकते हैं, देख सकते हैं już उपर से ये उंगली चलेगा दोस्तो ऐसे ऐसे चलेगा यह देख रहे हैं ऐसे चलेगा तो जादा ब्यार के स्कीनो नेकला चांस होता और आप डिपलर प्रेक्स करिए दोस्तो आपका बॉलिंग बहुत अच्छा हो जागा दोस्तो मैं किर्केट से रिलेटेट वीडियो में जालता रहता हूं तो आप मैंने चल्ल को सब्सक्राब कर ले लाक एंड शेर करें तो चलिए आधी वीडियो में भी